Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NTA की नीट के रिलेटेड सारी फॉर्मेलिटीज जो Result से पहले होती हैं वो पूरी हो चुकी हैं, यानी कि आंसर की जारी हो चुकी है, प्रोविजनल आंसर की आ गई है और उसका चैलेंज की लास्ट डेट भी ओवर हो चुकी है, ओएमआर चैलेंज की लास्ट डेट भी ओवर हो चुकी है और रिस्पॉन्स सीट आपको चेक करने के लिए, डाउनलोड करने के लिए ये सारी एक्टिविटीज ये कंप्लीट हो चुकी हैं। अभी नीट का Result आना बाकी है, ये कभी भी आ सकता है, लेकिन मैं आपको यहाँ पर ऑफिशियल अपडेट बता देता हूँ कि ये Result कब तक आ सकता है। तो इंडियन एक्सप्रेस की न्यूज के अकॉर्डिंग NTA ने पार्लियामेंट्री कमेटी को आश्वासन दिया है कि जो नीट का Result है, नीट यूजी का Result है, वो जून के second वीक तक आने की पॉसिबिलिटी है, यानी कि जून के second वीक तक ये अनाउंस किया जा सकता है। ये आश्वासन दिया है पार्लियामेंट्री कमेटी को, ये NTA ने आश्वासन दिया है। इंडियन एक्सप्रेस की न्यूज है, हम सब जानते हैं कि इंडियन एक्सप्रेस की जो न्यूज होती है वो सही होती है। अब इसमें एग्जैक्ट डेट क्या हो सकती है, तो हमने पहले भी दे, देखा है कि NTA जो भी डेट डिक्लेयर करता है Result के लिए, एक दो दिन आगे पीछे हो जाता है इसमें। तो हम यहाँ मान के चल सकते हैं कि 15 जून के नियर बाई ये Result आ सकता है, यानी कि हो सकता है 15 जून के एक दो दिन बाद भी आ सकता है और 15 जून के एक दो दिन पहले भी आ सकता है। तो ये पॉसिबिलिटी है। और ये जो NTA ने ऑफिशियली बताया है, इंडियन एक्सप्रेस का जो न्यूज आर्टिकल है, उसके अकॉर्डिंग हम मानते हैं कि ये Result 15 जून तक आने की पॉसिबिलिटी है, एक आध दिन आगे पीछे हो सकता है। अब ये Result आपको चेक कैसे करना है, तो Result चेक करने के लिए NTA का Result पोर्टल है, NTA Exam Result पोर्टल है, आप उस पर भी चेक कर सकते हैं, यानी कि NTA results dot nic dot in की वेबसाइट जैसी ही आप टाइप करेंगे इस साल के Result की लिस्ट आ जाएगी। उसमें यहाँ पर आपको नीट लिखा हुआ मिलेगा, नीट 2023, उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो आपसे एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ पूछा जाएगा। कैप्चा फिल करने के बाद सबमिट करेंगे तो आप Result देख सकते हैं, या फिर इसकी वेबसाइट NEET dot N T A dot nic dot in पर कैंडिडेट एक्टिविटीज में Result 23 लिखा मिलेगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो इसी लिंक पर पहुँच जाएँगे। यहाँ आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में सबमिट करना है, तो आपका Result इस प्रकार से शो हो जाएगा। अब इसमें आप अपने रोल नंबर, एप्लीकेशन नंबर एक बार चेक कर लें, candidate name, father name, mother name, date of birth, gender, ये सारा चेक करने के बाद यहाँ आपका फिजिक्स का परसेंटाइल दिया होगा, केमिस्ट्री का परसेंटाइल दिया होगा और बायोलॉजी का परसेंटाइल दिया होगा, टोटल परसेंटाइल दिया होगा और टोटल स्कोर दिया होगा। यहाँ पर टोटल परसेंटाइल भी दिया होगा, ऑल इंडिया रैंक होगी, यहाँ पर कैटेगरी रैंक होगी। तो इस प्रकार से जो कट ऑफ रहेगी वो कट ऑफ भी यहाँ शो होगी। तो ये परसेंटाइल बेस पर Result तैयार किया जाता है नीट का। तो इस प्रकार से आप अपना Result चेक कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी कि ये कब तक आ सकता है। तो ये अभी ऑफिशियल हो गया है कि जून के second वीक यानी 15 जून के नियर बाई ये कभी भी Result आ सकता है। अब आप Counselling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, veterinary सभी के लिए बुक अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें खास बात यह है कि इसमें 2023 के लिए चॉइस लिस्ट दी गई है, हर एक स्टेट के बारे में बताया गया है स्टेट की बुक में, और ऑल इंडिया की बुक में category wise, college wise, round wise ये कट ऑफ दी गई है पिछले 4 साल की। ऐसे ही स्टेट की बुक में सब कुछ समझाया गया है Counselling प्रोसेस के बारे में। स्टेट की बुक में ओपन स्टेट के बारे में भी समझाया गया है, जो कर्नाटका स्टेट या फिर केरला, तमिलनाडु, जो छत्तीसगढ़ वगैरह है, त्रिपुरा है, इनमें admission लेना चाहते हैं तो उनके लिए fees वगैरह, कट ऑफ वगैरह के बारे में सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो मैं सोचता हूँ ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। तो ये जानकारी थी Result के बारे में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। वीडियो को लाइक व ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।